हाय एवरीवन, आज हम लोग Diagonal Scale का लास्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा वेरिएशन है, वो हम लोग देख लेते हैं। एरिया वाला टर्म जैसे हमने लास्ट लेक्चर में किया था उसी से रिलेटेड है, बट थोड़ा सा यहाँ पर मिक्स किया गया है। तो अगर आप लास्ट लेक्चर देखे होंगे तो ये क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हैं, बट फिर भी हम लोग एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा, इसके बाद फिर हम लोग ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में इन करेंगे। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या है। The area of field is five fifty thousand metre square. Area जो है किसी भी फील्ड का वो फिफ्टी थाउजेंड मीटर स्क्वायर है। The length and width of the field on the map is ten centimetre and eight centimetre respectively. तो हमने क्या किया कि मैप पर वो फील्ड को लेंथ और विड्थ इतना इंटू इतना में कर दिया, मतलब टेन सेंटीमीटर का उसका लेंथ रखा और एट सेंटीमीटर का उसका विड्थ रखा और उसको हमने यहाँ पर ड्रॉ किया, मतलब हमने छोटा करके बना दिया वहाँ पर। Construct a diagonal scale which can read up to 500 metre. ऐसा हमें Diagonal Scale बनाना है जो 500 मीटर्स तक रीड कर ले, ऐसा हमें यहाँ पर Diagonal Scale बनाना है। And mark the length of 235 metres on the scale. उसके बाद फिर हमें 235 मीटर्स उस पर मार्क कर देना है। तो क्वेश्चन सिंपल है, बट थोड़ा सा यहाँ पर आरएफ निकालने में थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा अगर जो लेक्चर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो उनके लिए। तो शुरू करते हैं, देख लेते हैं कैसे कैसे हमें बनाना है। तो सॉल्यूशन हम लोग लिख लेते हैं। सबसे फर्स्ट हम लोग क्या निकालते हैं, आरएफ। तो यहाँ पर एरिया का टर्म है तो आरएफ हमें निकालना होगा। आरएफ इज इक्वल टू क्या होता है, जो भी जिस लेंथ का हमने ड्राइंग ड्रॉ किया डिवाइडेड बाय जो एक्चुअल लेंथ है ऑब्जेक्ट का वो। तो बट यहाँ पर लेंथ के टर्म में नहीं है, यहाँ पर एरिया के टर्म में है। और यहाँ पर ये भी जो है वो भी एक लेंथ नहीं है, वो भी लेंथ इंटू विड्थ दिया हुआ है। लेंथ इंटू विड्थ मतलब एरिया के टर्म में दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों ने पढ़ा है जब भी एरिया के टर्म में दिया रहेगा तो हम लोग को क्या करना रहता है, उसे अंडर रूट स्क्वायर रूट हम लोग कर देते हैं या अंडर रूट कर देते हैं, जिसके वजह से वो फिर लेंथ के टर्म में आ जाता है। उसी तरह से अगर वॉल्यूम के टर्म में दिया रहेगा, कोई भी अगर स्केल बनाना होगा और वॉल्यूम के टर्म में दिया हुआ रहेगा, तब हम लोग उसको क्यूबिक रूट कर लेते हैं। तो ये दो आपका थोड़ा सा वेरिएशन है, ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अगर एरिया के टर्म में जब भी दिया हुआ रहेगा तो आरएफ निकालते टाइम हम लोग उसको स्क्वायर रूट कर लेंगे। अगर दोनों टर्म एरिया के टर्म में दिया है दोनों में हम लोग स्क्वायर रूट करते हैं। अगर सिंगल टर्म एरिया के टर्म में दिया है तो हम लोग सिंगल में करते हैं। कभी कभी ऐसा दिया रहता है कि एक टर्म वॉल्यूम के टर्म में दे दिया है, एक टर्म सिंगल टर्म में दिया है, तो जहाँ पर वॉल्यूम वाला होगा वहाँ पर हम लोग क्यूबिक रूट करेंगे। उसी तरह से यहाँ पर भी है, तो यहाँ पर दोनों टर्म है, जैसे कि ये तो एरिया में दे दिया है बट ये सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर है, बट लेंथ है, बट दो लेंथ दिया हुआ है, एक लेंथ है एक विड्थ है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। Ten into eight under root यहाँ डाल देंगे, square root divided by square root fifty thousand. तो इसको ब्रेक कर लेते हैं हम लोग, एक में कर लेते हैं ten into eight divided by five into ten thousand, because square root से हमें बाहर निकालना होगा इसको। तो यहाँ पर कैंसिल कर लेते हैं, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, ऊपर में आ जाएगा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर है और डिवाइडेड बाई नीचे क्या है टेन थाउजेंड है, अब यहाँ पर आ जाएगा फोर, यहाँ पर आ जाएगा सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यहाँ पर आ जाएगा मीटर। बिकॉज नीचे में जो टर्म था हमारा मीटर स्क्वायर था तो नीचे में मीटर आएगा, ऊपर में सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर था तो ऊपर में सेंटीमीटर आएगा। अब इसको हम लोग कन्वर्ट कर लेना है, मीटर है तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ जाएगा हंड्रेड इंटू हंड्रेड, या फिर यहाँ पर डायरेक्टली लिख दो टेन थाउजेंड, या फिर उसको अगर डिवाइड करना है तो डिवाइड करके भी आप लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसको क्या करता हूँ, फोर से कैंसिल कर देता हूँ, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड होता है, वन बाई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, तो इसका ये आर एफ आ गया, वन बाई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ये आर एफ आ गया। तो फर्स्ट हमने आर एफ निकाल लिया है, सेकंड हम लोग निकालेंगे यूनिट टू बी शोन में यूनिट क्या क्या यहाँ पर शो करना है। तो यहाँ पर सिर्फ हमें दिख रहा है construct diagonal scale which can read up to 500 metre, और यहाँ पर जो मार्किंग करना है वो भी सिर्फ मीटर में ही है, कुछ और यूनिट दिया हुआ नहीं है, तो उसको भी हम लोग यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पर मीटर ही लिख देंगे, मीटर के टर्म में ही हम लोग करना है। बस जैसे हम लोगों ने एक लेक्चर में देखा था कि हंड्रेड मीटर है, टेन मीटर है, फिर वन मीटर के टर्म में है, तो यहाँ पर तीन टर्म में हमें यहाँ पर शो करना होगा। थर्ड देख लेते हैं, maximum length, maximum length of scale, maximum length कितना है वो मेज़र करना चाहिए, 500 मीटर है, तो 500 मीटर्स हो जाएगा। उसके बाद length of scale, length of scale is equal to R F into maximum length, जो भी लेंथ मैक्सिमम है इसका, जो मैक्सिमम कर सकता है वो यहाँ पर हो जाएगा। आर एफ है one by two five into hundred, अलग कर देता हूँ कैंसिल करने के लिए। अब यहाँ पर मैक्सिमम कितना है, 500 मीटर करना चाहिए, तो 500 इंटू मीटर में है तो उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देते हैं। यहाँ डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो कैंसिल हो गया, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, यहाँ पर ट्वेंटी सेंटीमीटर आंसर आ गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो लेंथ ऑफ स्केल हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया है। तो ट्वेंटी सेंटीमीटर का हमें यहाँ पर स्केल ड्रॉ करना होगा, उसके बाद फिर उसको कुछ पार्ट में डिवाइड करना होगा, तो वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, एक ट्वेंटी सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद फिर उसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, वो कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे वो यहाँ से हम लोग देखने वाले हैं। तो उसको पहले ड्रॉ कर लेते हैं, रब करके एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ड्रॉ करके फिर आपको शो करते हैं। यहाँ पे मैंने रब कर लिया है और यहाँ पर जो भी मेन डेटा था मैंने यहाँ पर लिख लिया है। अब क्या करना होगा, यहाँ पर ट्वेंटी सेंटीमीटर का जो लेंथ ऑफ स्केल आया है उस लेंथ का हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेना होगा यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आपको शो करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर का। अब हमें इसे कुछ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना होगा। वो कितने पार्ट में डिवाइड होगा यहाँ से देखेंगे, बिकॉज यहाँ पर बोल रहा है which can read up to 500 metre, वो 500 मीटर को मेज़र करना चाहिए। उसके बाद जो हमें यहाँ पर शो करना है वो 235 मीटर शो करना है इस पर। तो हम लोग ऐसे यहाँ से देखकर लग रहा है कि यहाँ पर 235 है, इसका मतलब कोई मीटर के बाद कोई टर्म तो है नहीं, मतलब डेसीमीटर सेंटीमीटर ऐसा टर्म तो है नहीं, तो हम लोग को यहाँ पर मीटर ही शो करना है। तो इसलिए इस लाइन को ऐसा पा-, इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे तो सबसे जो सबसे फर्स्ट जो डिवीज़न हो वो हंड्रेड हंड्रेड के टर्म्स में हमें मिल जाए, यहाँ पर hundred metre hundred metre hundred metre के टर्म्स में मिल जाए। उसके बाद फिर उसके बाद में जो हम लोग जीरो की लेफ्ट साइड जो करेंगे वो फिर टेन टेन मीटर को शो करेगा। उसके बाद फिर टेन टेन मीटर को हम लोग वर्टिकली जब डिवाइड करेंगे तो वो वन वन मीटर को शो करेगा। तो इससे हमें पता चल रहा है कि इस लाइन को अगर हम लोग फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दें तो एक एक डिवीजन जो होगा वो हंड्रेड हंड्रेड मीटर को शो कर देगा, जिससे कि हमारा आगे का प्रोसेस बन सकता है इसलिए। तो इसको मैं क्या करता हूँ, फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ। यहाँ पर ट्वेंटी सेंटीमीटर का लाइन है, उसको फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है तो हमें एक एक डिवीजन जो होगा फोर सेंटीमीटर फोर सेंटीमीटर का अगर हम लोग मार्क कर दें डायरेक्टली तो हमें फाइव इक्वल पार्ट यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो उसको एक्यूट एंगल मेथड से भी ड्रॉ कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर डायरेक्टली भी हम लोग कर सकते हैं। तो आप टाइम देख लीजिएगा, टाइम आपका जैसा आपके पास एग्जाम में होगा उसके हिसाब से आप ड्रॉ कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर फोर इसको फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ, फिर आपको शो करता हूँ। तो मैंने इस लाइन को यहाँ पर फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया है। One division, one division, one division, और एक एक डिवीजन जो होगा वो हंड्रेड हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद फिर हम लोग क्या करना होगा, इसको Diagonal Scale बनाना है। तो हमें फाइव सेंटीमीटर का लाइन अगर यहाँ ड्रॉ कर ले, फाइव सेंटीमीटर का लाइन यहाँ ड्रॉ कर ले और इसे रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर दे तो हमारा Diagonal Scale बनाना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। बिकॉज यहाँ पर मैट्रिक वाला टर्म है, मैट्रिक वाला टर्म है तो हम लोग को वर्टिकल लाइन को भी हॉरिजॉन्टली हॉरिजॉन्टली हमें टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड करना होगा। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको फाइव सेंटीमीटर लेफ्ट साइड और फाइव सेंटीमीटर राइट साइड ऊपर कर लेते हैं, उसको उसको रेक्टेंगल बना लेते हैं और फिर मिडिल मिडिल लाइन को भी मिला लेते हैं, फिर आपको शो करते हैं। बिकॉज ये सब प्रोसेस तो सब स्केल में है, बस हमें जो सीखना था वो डिवीजन सीखना था, यहाँ पर कितने पार्ट में डिवाइड करना है और आरएफ निकालना सीखना था, बाकी चीज़ें तो आप लोग जानते हैं। तो यहाँ पर मैं फाइव सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ दोनों साइड और उसके हॉरिजॉन्टली मिला लेता हूँ, उसके बाद शो करता हूँ आपको। यहाँ पे मैंने क्या किया, वर्टिकल वर्टिकल फाइव सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ कर दिया, उसको हॉरिजॉन्टली मिला दिया। उसके बाद फिर जो भी डिवीजन बीच में हमें मिला था उसको वर्टिकल लाइन से मिला दिया। अब क्या करते हैं, यहाँ पर यहाँ पर शो कर देते हैं जो भी हमें मार्किंग करना है। तो जीरो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, ये हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये टू हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये थ्री हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये फोर हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद ये भी हंड्रेड मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, बट हमें यहाँ पर क्या करना होगा, उसे टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना होगा, जिससे कि हंड्रेड मीटर का जो टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे तो एक एक डिवीजन जो होगा वो टेन टेन इक्वल पार्ट में वो शो कर देगा। तो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, इसको टेन इक्वल पार्ट में इसको डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करने के लिए हमें एक्यूट एंगल मेथड यूज़ करना होगा, बिकॉज डिवीजन यहाँ पर छोटा हो जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर एक्यूट एंगल मेथड यूज़ कर लेते हैं। इंक्लाइन लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये सब लाइट पेंसिल से आपको ड्रॉ करना है, टेन इक्वल पार्ट में फिर उसको डिवाइड कर लेना है। तो जैसे हम लोग करते थे वैसे यहाँ पर कर लेते हैं, टेन इक्वल पार्ट में उसको डिवाइड कर लेते हैं। डिवाइड करने के बाद फिर यहाँ पर जैसे जैसे हम लोग मिलाते हैं वो कर लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट डिवीज़न है, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, nine and ten. Last division हमें मिल गया है। अब मैं क्या, अब हमें क्या करना होता है, लास्ट वाले को लास्ट वाले से मिला देना होता है और उसके बाद फिर हर एक पॉइंट से पैरेलल पैरेलल लाइन ड्रॉ करना होता है। तो जैसे एक्यूट एंगल हम लोग करते हैं वैसे यहाँ पर कर लेते हैं। फर्स्ट लाइन में मिलाकर शो कर देता हूँ, बाकी लाइन्स फिर आपको बनाकर दिखाता हूँ एक ही बार। इसके बाद पैरेलल स्लाइड कर देंगे और फिर आगे बनाएंगे।
यहाँ पर हमने क्या किया, जो भी हमें डिवीज़न मिला था उसको हमें पैरेलल लाइन से मिला दिया, तो हमें टेन डिवीज़न यहाँ पर मिल गया। ये ज़ीरो हो गया, ये वन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर टेन को रिप्रेजेंट करेगा बिकॉज ये एक एक डिवीज़न जो होगा वो टेन टेन मीटर को रिप्रेजेंट करेगा। फर्स्ट वाला टेन हो गया, यहाँ पर फिर ट्वेंटी है तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी लिख देता हूँ, फिर ये थर्टी है, ये फोर्टी है तो यहाँ पर फोर्टी लिख देता हूँ, फिर ये फिफ्टी है, ये सिक्सटी है, सिक्सटी लिख देता हूँ, सेवेंटी, एटी, एटी हो गया, ये फिर लास्ट में हंड्रेड हो गया। एक एक डिवीज़न मैंने छोड़कर लिखा है बिकॉज स्पेस अपने पास कम है। और ये सब लाइट पेंसिल से ड्रॉ कीजिएगा बिकॉज ये वाला हमें ज़्यादा दिखना चाहिए, जो हमने वहाँ पर नंबरिंग किया है वो हमें ज़्यादा दिखना चाहिए, जो हमें वहाँ पर मार्किंग किया है twenty, forty, sixty, eighty, hundred वो हमें ज़्यादा दिखना चाहिए और ये लाइन हमें कम दिखना चाहिए। अब Diagonal Scale हमें बनाना है तो क्या करना होता है, ये लास्ट कॉर्नर से ये फर्स्ट डिवीजन हमें मिलाना होता है, उसके बाद फिर पैरेलल पैरेलल लाइन हमें ड्रॉ करना होता है। तो कैसे हम लोग करते हैं वो, यहाँ पर जो लास्ट कॉर्नर है, ये जो कॉर्नर है, इस वाले पॉइंट को यहाँ से फर्स्ट वाला डिवीज़न जो है, जो नाइन्टी वाले को रिप्रेजेंट कर रहा है उसको हम लोग मैच करते हैं, उसके बाद फिर डायगोनली इसको मिला देते हैं, तो वो कर लेते हैं। और उसके बाद फिर क्या करते हैं, पैरेलल पैरेलल लाइन ड्रॉ करते जाते हैं। तो फर्स्ट डिवीज़न हमने यहाँ कर लिया, जस्ट इसके पैरेलल हमने यहाँ पर स्केल को रखा और नीचे वाले पॉइंट से हमें मैच करना है, नीचे वाले पॉइंट से स्केल को मैच करेंगे और जस्ट पहले वाले लाइन के पैरेलल एक दूसरा लाइन ड्रॉ करेंगे। सेकंड लाइन हो गया। उसी तरह से सारा लाइन ड्रॉ करना है, मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आपको एक ही बार शो करता हूँ। तो मैंने डायगोनली मिला दिया है, फर्स्ट वाले को यहाँ से जो कॉर्नर है उसको फर्स्ट डिवीजन से मिलाया, फिर उसके बाद स्केल को जस्ट पैरेलल ड्रॉ करते गए, पैरेलल आगे मूव करते गए और लास्ट लास्ट जो जो पॉइंट डिवीजन मिला था उससे हमें पचास पैरेलल पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हुए यहाँ पर हमने टोटल ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला नीचे वाला डिवीजन जो है वो जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है और ऊपर का जो ये वन डिवीजन है यहाँ पर इतना जो डिस्टेंस है वो टेन मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, बिकॉज नीचे में भी एक डिवीजन जो है वो टेन मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब जैसे जैसे हम लोग ऊपर जा रहे हैं वो जीरो के बाद फिर one metre, two metre, three metre, four metre, five metre, six metre, seven metre, eight metre, nine metre, ten metre ऐसे हो जा रहा है। तो इसको हम लोग को one two three four five six seven eight nine ten अगर गेन करना है तो हमें क्या करना होगा, इस वर्टिकल लाइन को भी टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड करना होगा। टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड करके हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन मिला देना होगा। तब क्या होगा, हमें जो पॉइंट मिलेगा वो one two three four five six seven eight nine ten को रिप्रेजेंट करेगा। उसी तरह से आगे जैसे ये टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है तो जब डायगोनली हम लोग ऊपर जाते हैं तो ये वाला जो होता है वो ट्वेंटी को रिप्रेजेंट करता है, ये टेन को, ये ट्वेंटी, ये थर्टी, ये फोर्टी, ये फिफ्टी, ये सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी, हंड्रेड, इस टाइप से होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको वर्टिकली टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करने के बाद फिर आपको शो करते हैं।
टेन इक्वल पार्ट में क्यों डिवाइड कर रहे हैं? बिकॉज यहाँ पर एक एक डिवीजन जो है वो टेन मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अगर टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देंगे वर्टिकल को तो वो हमें एक एक डिवीजन जो होगा वन वन मीटर को रिप्रेजेंट करेगा। तो टेन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देते हैं डायरेक्टली। अगर आप चाहें तो एक्यूट एंगल मेथड से भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो मैं शो करता हूँ ड्रॉ करके। यहाँ पर मैंने मार्किंग कर लिया टेन। अब क्या करते हैं इसको, यहाँ पर ज़ीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसके बाद फिर ये वन मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, टू हो गया, थ्री हो गया, four, five, six, seven, eight, nine and ten, last में टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमें टोटल मिल गया है। अब हमें जो डिवीज़न मिला है यहाँ पर जो वन टू थ्री फोर फाइव हमने लिखा है उसको हमें हॉरिजॉन्टल लाइन से मिला देना होता है। तो स्केल को हम लोग ऐसे रखेंगे और हॉरिजॉन्टली हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। जो, जो भी डिवीज़न मिला है हर एक डिवीज़न से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करके यहाँ पर हम लोग को स्केल फाइनल कंप्लीट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ, ड्रॉ करके फिर आपको एक ही बार शो करता हूँ, बिकॉज वीडियो का लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, इसलिए मैं जो कंस्ट्रक्शन वाला वर्क है वो आपको बस बता दे रहा हूँ और बताकर वो ड्रॉ कर दे रहा हूँ खुद से। फर्स्ट लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया, बाकी ड्रॉ करके एक ही बार आपको शो करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो भी डिवीज़न किया था वहाँ पर हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दिया है। सब हम लोग को पैरेलल पैरेलल ड्रॉ कर देना रहता है और इसको एक छोटा छोटा रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर लेना होता है। सारी प्रोसेस आप ऑलरेडी जान रहे हैं। तो फाइनल स्केल हमारा बन गया है। बस हमें जो यहाँ पर नेमिंग करना रहता है, जैसे कि बीच में आर एफ करते हैं, यहाँ पर इस साइड जीरो के इस साइड जो भी यूनिट रिप्रेजेंट कर रहा है वो रिप्रेजेंट करते हैं, जीरो के लेफ्ट साइड रिप्रेजेंट कर रहा है वो करते हैं, और वर्टिकल में जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो करते हैं। तो बीच में हमें आर एफ रिप्रेजेंट कर रहा है, तो R F one by two five zero double zero, तो मतलब one by twenty five hundred. Left side में मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर मीटर हो जाएगा। राइट साइड में भी, सॉरी राइट साइड में मीटर, यहाँ पर फिर लेफ्ट साइड में ये भी मीटर है तो इसको मीटर लिख लेंगे। सारे यहाँ पर मीटर्स ही हैं, इसलिए हम लोग सब जगह मीटर ही लिख लेना है, बिकॉज सब यहाँ पर मीटर में ही शो कर रहा है। बस वही है कि उसका सब डिवीज़न हो जा रहा है। पहले हंड्रेड वाले टर्म में था मीटर, फिर टेन वाले टर्म में था, उसके बाद फिर यूनिट वाला टर्म में था, तो यहाँ पर सब जगह मीटर हो गया। फाइनल हमारा सोल्यूशन हो गया। अब हमें क्या करना है, टू हंड्रेड थर्टी फाइव मीटर इस पर रिप्रेजेंट करना है, शो करना है, तो उसको हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। टू हंड्रेड थर्टी फाइव करना है तो टू हंड्रेड किधर होगा, जीरो से हंड्रेड, हंड्रेड से टू हंड्रेड, तो इस वर्टिकल लाइन पर हमें टू हंड्रेड मिलने वाला है। उसके बाद थर्टी फाइव है तो थर्टी कहाँ मिलेगा, जीरो के बाद टेन, टेन के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद थर्टी, थर्टी वाला लाइन ये वाला है, ये वाला थर्टी का लाइन है, थर्टी वाला लाइन के ऊपर फिर थर्टी फाइव करना है तो thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, five वाला लाइन पे हमें थर्टी फाइव मिल जाएगा, तो ये थर्टी फाइव हो गया। उसके बाद टू हंड्रेड जाना था, हंड्रेड यहाँ, यहाँ टू हंड्रेड हो गया, तो टू हंड्रेड इधर हो गया। और थ्री वाली लाइन पर, ये थ्री वाला लाइन है, वन टेन ट्वेंटी थर्टी, थर्टी थ्री वाला लाइन डायगोनली हम लोग ऊपर बढ़ते जाएंगे तो thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five हो जाएगा। अब यहाँ पर वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके यहाँ पर शो कर देते हैं वहाँ पर, बिकॉज हमें यहाँ पर मार्किंग करना होता है जो हमें शो करना है उसको हम लोग मार्क करते हैं। टू हंड्रेड थर्टी फाइव शो करना है, टू हंड्रेड थर्टी फाइव पर हम लोग मार्क कर लिए और यहाँ पर डायमेंशनिंग लाइन से इसको रिप्रेजेंट कर देंगे।
एरो हेड बना लेना है, जैसे डायमेंशनिंग करते हैं वैसे हमें डायमेंशनिंग कर लेना है। 235 मीटर्स। फाइनल हमारा सॉल्यूशन हो गया है, यही हमारा फाइनल सॉल्यूशन है। इस तरीके से हमने टोटल फर्स्ट यूनिट कंप्लीट अपना कर लिया है। फर्स्ट यूनिट हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम लोग स्केल कंप्लीट कर लिए हैं। तो स्केल का जो टॉपिक हमने पढ़ा है यहाँ पर, प्लेन स्केल का हो गया, चाहे वो Diagonal Scale का हो गया, इसको आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, बिकॉज इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आने वाले हैं। तो हमने कुछ एट से nine question, eight, eight, eight question या सेवन क्वेश्चन उसमें किया और सिक्स क्वेश्चन इसमें किया है। तो दोनों का वेरिएशन आप देख लीजिएगा, अच्छे से दोनों को प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बिकॉज ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले वाले सिलेबस में भी ग्राफिक्स में आते थे और नया सिलेबस में आपका इंडिविजुअल यूनिट में डाल दिया है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आने वाले ही हैं इससे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद फिर आप लोग, हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, हम लोग ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन स्टार्ट कर लेंगे। वहाँ पर पहले थ्योरी पढ़ लेंगे, उसके बाद फिर प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर लेंगे। तो आगे का यूनिट आई थिंक कम टाइम लेगा, बिकॉज इसमें बेसिक ज़्यादा था तो बेसिक को पढ़ने में हमें टाइम लग गया, फिर हमने स्केल में इन किया, तो आगे का यूनिट हमारा आई थिंक कम टाइम में कंप्लीट हो जाएगा। तो नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग वो स्टार्ट करेंगे। तो इस लेक्चर से रिलेटेड कुछ भी अगर डाउट होगा तो आप वीडियो के कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर अपना एक टेलीग्राम चैनल बना हुआ है, वहाँ पर भी ग्रुप है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से भी उस लिंक पर क्लिक करके उसको ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर कुछ अगर क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। Facebook page भी बना हुआ है, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो उसको भी लाइक करके मैसेज कर सकते हैं। अगर pdf नोट्स चाहिए आपको objective Question के लिए तो उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Objective Question आपके एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, इसलिए आपको objective Question पे फोकस करना होगा, बिकॉज ट्वेंटी मार्क्स का है, काफ़ी अच्छा मार्क्स है ये, ट्वेंटी परसेंट आपका इसी से स्कोर होने वाला है, तो इसलिए आपको objective Question में पढ़ना होगा। उसके लिए भी मैंने दो लेक्चर ऑलरेडी इस चैनल पर अपलोड कर दिया और आगे भी अपलोड करता जाऊंगा, तो आप लोग इसी प्लेलिस्ट में आप लोग देख लीजिएगा ऑब्जेक्टिव का जो भी क्वेश्चन मैंने अपलोड किया है। तो इस रिलेटेड जो भी डाउट होगा आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो एक बार कैसा लगा वीडियो के कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा।